तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले क्वेश्चन को देखो, ये एक अच्छा सा क्वेश्चन है कि gravitational self energy of solid sphere, ठीक है। इससे पहला वाला जो क्वेश्चन था ये पार्ट टू है, पहला वाला पार्ट था तो gravitational self energy of the uniform sphere shell, shell का निकाले थे। और self energy क्या होती है, बेसिकली इंट्रैक्शन एनर्जी होता है जो पार्टिकल होते हैं, और वो पोटेंशियल एनर्जी के फॉर्म में एग्जिस्ट कर रही है क्योंकि अट्रैक्शन हो रहा है। तो इस Irodov के इस क्वेश्चन का पहला पार्ट देख लेना, दूसरे पार्ट में इस लेक्चर में मैं कैलकुलेट करने जा रहा हूँ self energy of solid sphere. तो बच्चों बहुत मेहनत से मैं कंटेंट बनाता हूँ यार, ठीक है, और क्वालिटी वाला, तो यार तुम्हें प्यार और सपोर्ट की हमें आ, मतलब बहुत ज़रूरत है तुम्हारे प्यार और सपोर्ट की। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सॉलिड स्फीयर मैं लेता हूँ, तो ये है हमारा सॉलिड स्फीयर। इस सॉलिड स्फीयर को बनाने में, इन्फिनिटी से लाने में जो मास, ये जो सारे के सारे मास थे, छोटे छोटे जो मास थे डीएम, वो सारे इन्फिनिटी से, तो इनको लाकर ये सॉलिड स्फीयर बनाया हो गया होगा। इस सॉलिड स्फीयर का जो टोटल मास है वो कैपिटल एम है और रेडियस कैपिटल आर है। ये जो रेडियस है वो कैपिटल आर है और ये टोटल मास है। तो इस तरह से सॉलिड स्फीयर बना होगा, क्लियर है। तो अगर तुम देखोगे तो इसको सबसे पहला जो मास लाया गया, मैं उसको स्मॉल एम, ये सॉलिड स्फीयर बना कैसे है, तो ये छोटे छोटे सॉलिड स्फीयर से मिलके बना है। ये सॉलिड स्फीयर है, ये सॉलिड स्फीयर है, ये सॉलिड स्फीयर है, फाइनली ये सॉलिड स्फीयर है। तो ऐसे छोटे छोटे सॉलिड स्फीयर को मैं जोड़ दूं तो ये पूरा सॉलिड स्फीयर बन जाएगा। तो सबसे पहले जो एम मास का सॉलिड स्फीयर है जिसकी रेडियस मैं यहाँ पे कैपिटल आर ले, स्मॉल आर ले लेता हूँ, इसके बारे में सोचो, इसका मास स्मॉल एम है और इसकी रेडियस स्मॉल आर है। तो इस सॉलिड स्फीयर को को मैं एक आ, मतलब लाने में आ, कितनी वर्क डन हुई होगी। तो देखो अगर ये सॉलिड स्फीयर लाओगे तो ऑब्वियसली देखो कोई वर्क डन नहीं हुआ होगा क्योंकि ग्रेविटेशनल फील्ड नहीं था। लेकिन इस सॉलिड स्फीयर की लेयर थोड़ी सी डीएम मास, अब मैंने एम ला के रख लिया भाई, एक सॉलिड स्फीयर मैं ला के रख लिया, ये जो सॉलिड स्फीयर है जिसको मैं यहाँ से बाहर निकाल लिया, इसको मैं बाहर निकाल लिया, तो ये जो स्फीयर है इसका रेडियस स्मॉल आर है, इसके पास स्मॉल एम है, ये तो रेडियस भी नहीं पता, स्मॉल मास भी नहीं पता है, लेकिन इसकी लेयर जो थोड़ी सी लेयर थिकनेस, ये जो थिकनेस है वो अगर इसकी थिकनेस थोड़ी सी बढ़ाने में डीएम मास लाया गया होगा तो वर्क डन हुआ होगा, और वो वर्क डन मैं स्मॉल वर्क डन कंसीडर कर लूँगा, फिर लिमिट लगा के मैं इंटीग्रेट कर लूँगा। तो देखो क्वालिटी कंटेंट ऐसे ही मतलब मैं डिलीवर करता हूँ, तो ये बेस्ट एक्सप्लेनेशन है यूट्यूब का।
तो तुम्हें समझ में आएगा। सबसे पहले इसका मास पता करो कि इस स्मॉल एम के पास मास कितना है। तो मास इज इक्वल टू क्या होता है, वॉल्यूम मल्टीप्लाइड बाई डेंसिटी। तो इसका वॉल्यूम तो फोर बाई थ्री पाई इसका small R cube multiplied by density rho, ठीक है। और ये जो डी एम मास है, जो जो थिकनेस बढ़ाए हो, फिर ऐसे ऐसे थिकनेस बढ़ाओगे, ऐसे ऐसे थिकनेस बढ़ाओगे तो ये पूरा का पूरा डिफरेंशियल क्या है, सॉलिड स्फीयर मिल जाएगा, समझ रहे ना। तो एक जो ये वाली जो थिकनेस है, दिस थिक, इसकी थिकनेस, तो इसमें जो डी एम मास आया होगा मैं उसको कैलकुलेट करने जा रहा हूँ। तो ये जो डी एम मास है, मास, इस डी एम मास को कैसे कैलकुलेट करें, तो mass, total mass per unit volume, total volume multiplied by इस डिफरेंशियल एलिमेंट का छोटू वॉल्यूम। तो मा, मास, टोटल मास एम है और पूरा volume four by three pi capital R cube है और मल्टीप्लाइड बाई इस छोटे वॉल्यूम। छोटा वॉल्यूम कैसे निकालते हैं, सरफेस एरिया, सरफेस एरिया कितना होगा भाई, तो two pi R square sphere है, सेल है, तो फोर पाई आर स्क्वायर और मल्टीप्लाइड बाई इसका थिकनेस डी आर। तो ये हमें इसको काट, इसको मैं कट कर लूँ तो कितना आ जाएगा, फोर पाई ने यहाँ से फोर पाई को कट कर दिया तो ये कैपिटल एम, समझ रहे हो ना, capital M three times capital M और स्मॉल आर का स्क्वायर डिवाइडेड बाई यहाँ कैपिटल आर की पावर क्यू डी आर। ये जो है वो छोटा मास डी एम है, ठीक है ना। डी एम मतलब एक लेयर से जो सॉलिड स्फीयर था उस सॉलिड स्फीयर पे एक छोटा सा लेयर डी एम बनाने में मुझे कितना वर्क डन किया होगा एक्सटर्नल एजेंट, उसी को मैं निकालने जा रहा हूँ प्यारे बच्चों, ठीक है। तो चलो इस डी एम का मैं वर्क डन निकालूं तो जो small work done by external agent is equal to इस D M multiplied by potential का डिफरेंस। तो पोटेंशियल का डिफरेंस कितना, इस डी एम पोटेंशियल मतलब फाइनल पोटेंशियल माइनस इस इनिशियल पोटेंशियल। तो फाइनल पोटेंशियल जो है वो भी है और इनिशियल पोटेंशियल जीरो है, तो डी एम और ये भी मतलब किसका पोटेंशियल, इस सॉलिड स्फीयर, इस, इस ये जो सॉलिड स्फीयर है इसका पोटेंशियल, तो इसका पोटेंशियल कितना हो जाएगा, तो इस सॉलिड स्फीयर का जो पोटेंशियल हो जाएगा, सॉलिड स्फीयर का पोटेंशियल हमें पता है minus G M over small R. तो यहाँ से माई इसकी वैल्यू मैं रखूँ minus G M over small R और मल्टीप्लाई कर दूँ डी एम, डी एम की वैल्यू हम पहले ही निकाल चुके हैं, तो थ्री कैपिटल एम आर की power Q small R square और ये डी आर बराबर है, समझ में आ रहा बेहतर तरीके से। अब मैं स्मॉल एम की वैल्यू रखूं तो जी स्मॉल आर सारा इंटीग्रेशन मैं आर के टर्म में कन्वर्ट कर रहा हूं, तो mass D mass small M की वैल्यू रख दो, तो स्मॉल एम की वैल्यू कैसे रखेंगे भाई, तो mass is equal to four by three Pi r cube, mass is equal to volume multiplied by density, और मल्टीप्लाई कर दूं three capital M over R की power cube multiplied by small r square d r. तो अगर आप यहाँ से देखोगे तो इसको काट कुट लो, तो यहाँ से तुम कट करोगे तो एक आर ने एक आर को यहाँ आर स्क्वायर बचा, तो फाइनली तुम देखोगे तो फाइनली यहाँ से जो बाहर आ जाएगा minus four pi capital G capital M, minus four pi capital M, और यहाँ से डेंसिटी रो और डिवाइडेड बाई नीचे यहाँ बचेगा आर क्यू, और यहाँ से आर स्क्वायर ये जुड़ जाएगा, तो आर की power four d r. This is basically small work done by external agent या स्मॉल पोटेंशियल एनर्जी। एक्चुअली ये डिफरेंशियल वर्क डन है या डिफरेंशियल छोटा सा लेयर चढ़ाने में मुझे इतना वर्क डन करना पड़ा होगा। बात समझ में आ गया। तो अब मैं क्या करूँगा, प्रॉपर लिमिट लगा के इंटीग्रेट कर दूंगा। तो चलो प्रॉपर लिमिट लगा के इंटीग्रेट कर देख लेना, एक भी कोई वेरिएबल छूटे नहीं, नहीं तो दोबारा क्वेश्चन ये गलत हो जाएगा। और ये थ्री ने एक थ्री को यहाँ से कैंसिल कर दिया था, तो फोर पाई जी रो और एम आर की पावर क्यू ये वाला। तो टोटल वर्क डन लिमिट देखो कहाँ से कहाँ तक है, आर डी आर में इंटीग्रेशन हो रहा है, तो डी आर में ये जो डी एम है और इसकी ये वाली जो थिकनेस है, इसकी थिकनेस, ये थिकनेस, ये थिकनेस डी आर है भाई। तो आर की वैल्यू यहाँ से r is equal to zero, तो लिमिट यहाँ से यहाँ तक जाएगी r is equal to zero to r is equal to capital R तक लिमिट जाएगी यार। बात समझ में आ गया। तो यहाँ से इसकी जो लिमिट जाएगी इंटीग्रेशन की, small r zero to small r capital R, और इधर जो है total interaction energy U is equal to zero to potential energy finally U. तो फाइनली जब इसको सॉल्व करोगे तो देखो कितनी वैल्यू आती है, तो ये आ जाएगा minus four pi G capital M rho upon R की पावर क्यू, और यहाँ इसका इंटीग्रेशन आर की पावर फाइव और ये फाइव, और यहाँ से is equal to zero to capital R. तो फाइनली जब इसकी वैल्यू रखोगे तो minus four pi capital G capital M rho और ओवर आर की पावर क्यू, और यहाँ से फाइव से मल्टीप्लाई कर दूँ और यहाँ से आर की पावर फाइव, तो आर की पावर फाइव यहाँ मल्टीप्लाई करोगे तो नीचे बचेगा आर की स्क्वायर। तो यहाँ से potential energy is equal to minus four pi capital G capital M over five r square, और ये डेंसिटी, डेंसिटी की जो वैल्यू होती है वो होती है मास अपान वॉल्यूम। तो density volume four by three pi r cube.
तो फाइनली जब यहाँ से अच्छे से इसको रीअरेंज करोगे तो देखो कितना आता है, तो ऊपर में बचेगा यहाँ से फोर पाई ने फोर पाई को यहाँ से कैंसिल हो गया और माइनस इधर थ्री रह, ये थ्री ऊपर चला गया और जी कैपिटल एम ऊपर बच गया स्क्वायर और नीचे बच गया यहाँ से फाइव आर का square. This is the potential energy या work done to make this sphere. इस स्फीयर को बनाने में जितनी एनर्जी की ज़रूरत पड़ी होगी और यही इसकी self energy है मेरे प्यारे बच्चों, या पोटेंशियल एक ही एनर्जी में फॉर्म में है या potential energy of solid sphere है। अगर मुझे इस दोबारा सॉलिड स्फीयर को इन्फिनिटी पर भेजना हो तो मुझे कितनी एनर्जी देनी पड़ेगी। ये सॉलिड स्फीयर है और इस सॉलिड स्फीयर के पास इतनी एनर्जी है, इसका रेडियस आर है और इसका रेडियस आर है, इसका मास कैपिटल एम है, इसके पास इतनी एनर्जी है। दोबारा मुझे ये सारे मास इन्फिनिटी को भेजना है तो मुझे एनर्जी सप्लाई करनी पड़ेगी, एनर्जी सप्लाई करनी पड़ेगी एक्सटर्नल एजेंट को, प्लस प्लस थ्री जी एम का square is equal to five R square. तो इतनी एनर्जी मुझे सप्लाई करनी पड़ेगी और ये दोबारा जो है डिस्ट्रीब्यूट होके बिखर जाएगा, डिस्ट्रॉय हो जाएगा और कैपिटल मास इन्फिनिटी पे चला जाएगा। तो आई होप कि आपको बहुत मज़ा आया होगा और it is one of the best explanation of the YouTube. अगर आपको लगता है कि हाँ मैं कुछ मेहनत किया हूँ, कुछ आप सीखे हो, कुछ हार्ड वर्क किया हूँ, तो यार एक लाइक, सब्सक्राइब और शेयर तो बनता है, ठीक है। थैंक्स फॉर वॉचिंग प्यारे बच्चों, अपना ख्याल रखो, मोटिवेटेड रहो। Thank you, bye bye.